भोपाल के सीएम हाउस में सन्नाटा पसरा है। मध्य प्रदेश में चल रही सियासी उठापटक के बीच बेंगलुरु से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक सियासी जंग चल रही है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिखा, आप देख रहे हैं Tarkash. स्वागत है आपका आज के स्पेशल रिपोर्ट में, जिसमें हम आपको दिखाएंगे मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री digvijay singh के गिरफ्तार होने का पूरा मामला। कांग्रेस के बागी विधायकों से मिलने बेंगलुरु गए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता digvijay singh को कर्नाटक पुलिस ने गिरफ्तार करके मामले को और गरमा दिया। सुप्रीम कोर्ट में कांग्रेस, भाजपा, राज्यपाल, स्पीकर और बागी विधायकों की ओर से पांच वकीलों ने दलीलें पेश कर अपना अपना पक्ष रखा, लेकिन इससे भी मध्य प्रदेश सरकार की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ा है। वकीलों के दलीलों के बीच सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सोलह बागी विधायक फ्लोर टेस्ट में शामिल होते हैं या नहीं, लेकिन उन्हें बंधक नहीं बनाया जा सकता। इसी बीच बेंगलुरु में रह रहे कांग्रेस के बाईस बागी विधायकों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कांग्रेस के नेताओं से न मिलने का इरादा जताया है। इससे कांग्रेस सरकार पर संकट और बढ़ गया है, लेकिन प्रदेश के मुख्यमंत्री kaml nath अपनी सरकार बचाने की कवायद में लगे हैं। वो डीजीपी विवेक जौहरी समेत कुछ अफसरों को तलब करके सरकार बनाने की रणनीति में लगे हैं। मुख्यमंत्री आवास पर बुधवार को कांग्रेस विधायक दल की बैठक में kaml nath ने विधायकों के साथ ताजा हालात पर मंथन किया। सीएम ने विधायकों से कहा कि मुझे पता है कि आप घर से दूर रह रहे हैं, तकलीफ तो हो रही होगी। इस पर मंत्रियों और विधायकों का जवाब था कि हम एक महीने और रुक सकते हैं। बैठक में बेंगलुरु में हुई इस घटना को लेकर निंदा प्रस्ताव पारित किया गया। विधायकों का कहना था कि banglore में साथियों को बंधक बनाकर रखा गया है। इसके बावजूद भाजपा फ्लोर टेस्ट की मांग कर रही है। बेंगलुरु में कांग्रेस के हंगामे पर बागी विधायकों के साथ रुके भाजपा नेताओं ने scindia और बाकी नेताओं से बात की। तय हुआ कि हालात बिगड़ने पर कुछ भाजपा नेता भी बेंगलुरु पहुंचेंगे। बुधवार को बागी विधायकों से नहीं मिल पाने पर दिग्विजय समेत मध्य प्रदेश सरकार के बेंगलुरु में नौ मंत्री सड़क पर धरने पर बैठ गए थे। पुलिस ने सभी नेताओं को हिरासत में लिया था। इसके बाद दिग्विजय ने भूख हड़ताल शुरू कर दी थी। kaml nath ने भोपाल में कहा कि जरूरत पड़ी तो मैं भी बागी विधायकों से मिलने बेंगलुरु जाऊंगा। सियासी उठापटक के बीच अब कांग्रेस भाजपा कार्यकर्ताओं में आमने-सामने तकरार होने लगी है। बुधवार को कांग्रेस कार्यकर्ता भाजपा कार्यालय का घेराव करने पहुंचे और यहां दोनों दलों के कार्यकर्ताओं में झड़प हो गई। इससे पहले कांग्रेस विधायक दो बसों से राजभवन में पहुंचे और राज्यपाल से कहा कि भाजपा ने सोलह विधायकों को बंधक बना लिया है, उन्हें छुड़वाया जाए। वहीं दूसरी ओर मध्य प्रदेश के सियासी संकट पर उच्चतम न्यायालय में एक बार फिर सुनवाई शुरू हो गई है। स्पीकर की तरफ से वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने दलीलें देते हुए कहा कि अदालत बागी विधायकों के इस्तीफे पर उन्हें दो सप्ताह जितना पर्याप्त समय दे, जिस पर जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि यदि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बागी विधायकों से बात होगी तो क्या उनके इस्तीफे स्वीकार किए जाएंगे। सिंघवी ने कहा कि यह संभव नहीं है।
देखना ये होगा कि रूठने मनाने और सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बीच क्या kaml nath सरकार बच पाएगी या नहीं। ऐसी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए बने रहिए हमारे साथ। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।